राधे राधे दोस्तों, आपका अपने चैनल Puja Path Upay में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपके बहुत सारे कमेंट आते हैं pilitataiyakagharmeaana को ले लेकर के, kumhari tataiya को लेकर के, तो आज आपके काफ़ी प्रश्नों का जवाब लेकर मैं आई हूँ। यदि आपके घर में tataiya आ रही है और kumhari tataiya जो मिट्टी वाला घर बनाती है तो उसका आना कैसा माना जाता है, तो मैं आपको बता दूं कि kumhari tataiya का घर में आगमन बहुत ही अच्छा माना जाता है, बहुत ही शुभ माना जाता है। ये आपके अच्छे समय आने का संकेत है और आपके जो भी रुके हुए कार्य हैं वो अब बहुत जल्दी पूरे होने वाले हैं। यदि ये आपके घर में अपना मिट्टी का घरौंदा बनाना प्रारंभ कर देती है तो ये और भी ज़्यादा अच्छा है। और ये घरौंदा अपना यदि आपके घर के मंदिर में बनाती है तो ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। आप इसको बिल्कुल भी ना तोड़ें, ना हटाएं, उसको अपना कार्य करने दें और उसको आराम से घरौंदा बनाने दें। और ये यदि आपके किचन में बनाती है तो भी बहुत अच्छा माना जाता है। अन्न के भंडार आपके घर में भरे रहेंगे, ऐसा मानते हैं। tataiya का आना और आपके घर में अपना ghar banana ये बहुत ही शुभ संकेत है। tataiya अपना घर बनाती है तो ये मिट्टी के घड़े जैसे बनाती है, जैसे मिट्टी के घड़े होते हैं उसी तरीके से एक घड़ा बनाएगी, फिर उसका मुंह बंद कर देगी, फिर दूसरा घड़ा बनाना शुरू करेगी, फिर उसका मुंह बंद कर देगी। तो ये इसी तरीके से क्रम में एक के बाद एक जोड़ करके घड़े बनाती है। तो इससे होता है, ये संकेत मानते हैं कि घर में धन के खजाने बढ़ते चले जाएंगे। यदि आपके घर में कोई गर्भवती है, गर्भवती महिला है, तो इससे मतलब पुराने हमारी दादी नानी लोग जो थी वो ये जोड़ करके देखती हैं कि यदि tataiya आपके घर में गोल घरौंदा बनाती है तो ये लड़की होने का संकेत होता है, और यदि आपके घर में tataiya लंबे lamba gharaunda बनाती है तो फिर ये ladka होने का संकेत मानते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये संकेत मात्र होता है, ये हमारे पुराने जमाने के लोग मानते हैं। पुराने जमाने में हमारी दादी नानी ऐसे ही कुछ घर में या आसपास जो घटनाक्रम होते थे उन्हें देख करके आकलन लगा लिया करती थी। तो ये एक ऐसा ही सिद्धांत है। अब आपका प्रश्न आता है कि ये जो घरौंदा बना लेती है तो इसको तोड़ना चाहिए या नहीं तोड़ना चाहिए, या फिर कई ऐसे हमारे सब्सक्राइबर हैं जो पूछ रहे हैं कि मैंने तोड़ दिया है तो अब मुझे क्या करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि ये कभी तो काटती नहीं है। tataiya जो होती है, kumhari tataiya, ये नहीं काटती है। जो pilitataiyakagharmeaana जो होती है, जिसको हम लोग बर्रैया या वास्प कहते हैं, वो काट लेती है। उसका काटना काफ़ी दर्ददायक भी होता है, लेकिन ये नहीं काटती है, ये कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाती है, आराम से उड़ती रहती है और अपना घर मिट्टी का बनाती रहती है। यदि ये घर बनाए तो पहले तो आपको तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि ये अपने बच्चों को उसमें रखती है। तो यदि आप तोड़ देंगे तो उसके बच्चे मर जाएंगे। कुछ समय बाद ये जो ततैया होती है ये अपने बच्चे रख देती है, तो वो धीरे-धीरे बच्चे बड़े हो जाते हैं और निकल जाते हैं। जब वो निकल जाए तो आप इसको आराम से पानी से ही वॉश कर देंगे तो ये आराम से हट जाता है और कोई इसके दाग वाग भी नहीं पड़ते हैं। अब आप ही बताइए कि किसी का घर, कोई भी जीव है, आखिर है तो वो जीव, जितना हम लोगों के अंदर जान है उतना ही उसके अंदर भी है। जैसे हमारे बच्चे होते हैं वैसे ही उसके भी हैं, तो क्यों किसी जीव को हम परेशान करें, क्यों किसी का नुकसान करें। अरे हमारे इतने बड़े घर में अगर वो थोड़ा सा अपना छोटी सी जगह में घर बना लेती है और बच्चे रख देती है तो हमें देखो तोड़ना तो नहीं चाहिए। ततैया ही क्या, कोई भी जीव जंतु यदि घर में आ जाता है तो उसको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। हो सके तो आप धीरे से उसको अलग कर सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं, दूसरी जगह रख सकते हैं, लेकिन उसको परेशान नहीं करना चाहिए, उसको हानि नहीं पहुंचानी चाहिए, क्योंकि ये तो भगवान की दृष्टि में बहुत ही गलत होता है किसी भी जीव जंतु को परेशान करना। और उसमें भी तो हम मनुष्य हैं, तो मनुष्य का तो काम ही है कि दूसरों की सेवा करे, दूसरों को सुख पहुंचाए, ना कि दूसरों को परेशान करे और दुख पहुंचाए। हाँ, अब बात आती है कि ये घरौंदा बनाते बनाते यदि छोड़ देती है तो फिर क्या संकेत माना जाता है। तो ये भी हमारे शास्त्रों में भी कहा गया है और हमारे पुराने लोग भी बताते हैं कि इसका घरौंदा बनाना तो बहुत शुभ होता है, लेकिन यदि ये बनाते बनाते और आधा अधूरा छोड़ करके बंद करके या छोड़ करके चली जाती है, थोड़ा स्टार्ट करती है और उसके बाद ये बंद कर दे करके चली जाती है, तो ऐसा मानते हैं कि कोई कार्य जैसे होने वाला है तो वो अटक जाता है, ऐसा कहा जाता है। लेकिन आप इतना परेशान बिल्कुल भी ना हो। यदि वो छोड़कर चली गई है तो प्रभु से प्रार्थना करें, क्योंकि करता वही है, जो वो करते हैं वही होता है। और दोस्तों मेरा ये खुद का अनुभव है कि यदि ये घर में अपना घर घरौंदा रखती है आपके घर में, तो ये वास्तव में बहुत ही शुभ होता है और शुभ फलदायक होता है। ऐसा ही नहीं है कि आपके यहाँ कोई बच्चा ही हो, होगा या फिर आपके यहाँ बहुत सारी लक्ष्मी ही फटकर चली आएंगी, तो ऐसा नहीं है। लेकिन आपको कुछ ऐसे घटनाक्रम होंगे कि वो आपके लिए शुभ फल देने वाले ही होंगे।
जैसे आपकी नौकरी के लिए आप प्रयासरत हैं तो हो सकता है कि आप उसमें सफलता हासिल करें, या आपने कोई बिजनेस शुरू किया है तो उसमें भी आप सफल हो सकते हैं, या फिर आपका धन कहीं अटका हुआ है तो वो भी मिलने का संकेत मानते हैं। तो दोस्तों, जो आपने प्रश्न किए थे उन सभी के उत्तर मैंने लगभग लगभग दे दिए हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही जानकारी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।